तो वहीं अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के खिलाफ इंडी गठबंधन 31 मार्च को दिल्ली के रामलीला मैदान में बड़ी रैली करने जा रहा है। रैली में इंडी गठबंधन के कई बड़े नेताओं के शामिल होने की उम्मीद है। 24 तारीख को इस संबंध में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस ने ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया था और फिर बुधवार को इस रैली को लेकर कांग्रेस की मीटिंग भी हुई, जिसमें तय किया गया कि जांच एजेंसियों के दुरुपयोग के खिलाफ पूरा विपक्ष रामलीला मैदान में एकजुट होगा। 31 मार्च को दिल्ली के रामलीला मैदान में होने वाली इंडिया अलायंस की इस रैली को लोकतंत्र बचाओ रैली का नाम दिया गया है। कहा यह भी गया है कि इस रैली के लिए इंडी गठबंधन के सभी नेताओं को निमंत्रण भेजा गया है। कई नेताओं ने शामिल होने की हामी भर दी है। कांग्रेस की तरफ से राहुल गांधी के अलावा शरद पवार, उद्धव ठाकरे, फारूक अब्दुल्ला इस रैली में शामिल हो रहे हैं। हालांकि ममता बनर्जी और अखिलेश यादव की तरफ से अभी कोई कंफर्मेशन नहीं आया है।
जाने की वो लड़ाई है, वो लड़ाई उस बात की आह्वान होगा जिसको हमारे नेता राहुल गांधी जी ने न्याय यात्रा के माध्यम से जो है इतने वर्षों से चला रखा है कि पूरे देश में वो कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक, मणिपुर से लेके मुंबई तक गए। उसी लड़ाई की अब ज़रूरत पूरा देश महसूस कर रहा है और दिल्ली से एक आवाज़ बुलंद होगी लोकतंत्र को बचाने के लिए, उसको हमारे प्रमुख नेता और सारे इंडिया घटक के नेता जो है उसको संबोधित करें।
तो ये जॉइंट रैली 24 तारीख को ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के नेताओं की, जिसमें ये अनाउंसमेंट की गई थी कि 31 तारीख को इंडिया अलायंस की एक मेगा रैली होने जा रही है, जिसमें अलायंस के जो प्रमुख दल हैं उनके नेता शामिल होंगे। राहुल गांधी की तरफ से, फारूक अब्दुल्ला की तरफ से हामी भरी गई है, शरद पवार की तरफ से हामी भरी गई है, लेकिन कुछ ऐसे भी नेता हैं जिनका कॉन्फर्मेशन आना अभी बाकी है, जिसमें पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी शामिल हैं, उनके कॉन्फर्मेशन का इंतजार किया जा रहा है। इसके अलावा अखिलेश यादव की तरफ से कोई जवाब नहीं आया है, उनके जवाब का, उनके कॉन्फर्मेशन का भी इंतजार किया जा रहा है। लेकिन 31 तारीख को ये जो रैली होने जा रही है, जिसको लोकतंत्र बचाओ रैली का नाम दिया गया है, इसमें इंडी अलायंस के तमाम दल सरकार के खिलाफ एकजुट होकर प्रदर्शन करेंगे, अपनी बात रखेंगे। इससे पहले इसी रैली को लेकर कल यानी कि बुधवार को कांग्रेस ने बैठक भी की थी और उन मुद्दों पर चर्चा की थी जो इस रैली का हिस्सा होंगे। केजरीवाल के सपोर्ट में इंडी गठबंधन के कौन-कौन से दलों के नेता रैली का हिस्सा बन रहे हैं वो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। राहुल गांधी आ रहे हैं, शरद पवार ने हामी भर दी है, उद्धव ठाकरे रैली का हिस्सा होंगे, फारूक अब्दुल्ला आएंगे, लेकिन ममता बनर्जी और अखिलेश यादव की तरफ से अभी कॉन्फर्मेशन आना बाकी है, यानी कि अभी क्लियर नहीं है ये दोनों आएंगे या नहीं।